आप सभी का स्वागत है आज के इस सेशन में। दोस्तों, आज के इस सेशन में मैं आपके साथ, अ, सेक्शन 2 क्लोज 68 एंड सेक्शन 2 क्लोज 71 दो बातें डिस्कस करेंगे। भाई, कुछ लोगों के अकाउंट में सेक्शन 2 क्लोज 68, अ, 2015 की Amendment से पहले चला गया है, तो सब बच्चे ध्यान देंगे इस बात के ऊपर। अब कुछ बच्चे अपडेटेड स्टडी नहीं करते हैं तो उनका एग्जाम में बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ता है। तो जिन बच्चों के अकाउंट में गलती से, अ, सेक्शन 2 क्लोज 68 पुराने वाला चला गया है, वो, अ, वो हमने हटा लिया है मैक्सिमम बच्चों के अकाउंट में। तो आपने ध्यान रखना है कि आप सेक्शन 2 क्लोज 68 अमेंडेड कर रहे हैं या अपडेटेड, अ, या पुराने वाला कर रहे हैं। तो मैक्सिमम मैंने इंस्ट्रक्शंस दे दिए हैं अपने स्टाफ को कि पुराने वाला सेक्शन 2 क्लोज 68 हटा लिया जाए, 2015 की Amendment वाला ही आपको आपके उसमें मिलेगा। तो, अ, सेक्शन 2 क्लोज 68 एंड सेक्शन 2 क्लोज 68 एंड सेक्शन 2 क्लोज 71, ये आज के इस सेशन में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो 2 क्लोज 68 में क्या है, प्राइवेट Limited Company में के बारे में पढ़ेंगे, और सेक्शन 2 क्लोज 71 में हम Public Limited Company के बारे में पढ़ेंगे। तो बात ध्यान से आपने सुननी और समझनी है। ये पहले भी अक्सर जिक्र हो चुका है बातों का कि कंपनी जो Companies Act है वो उसका एप्लीकेशन, ठीक है, तो एक बहुत पावरफुल पॉइंट लिख रहा हूं, आप ध्यान से सुन लीजिए। Application of the Companies Act, देखो ये जड़ है, ये बीमारी है। इस बीमारी की वजह से बच्चों के 10 से 15-20 नंबर कम आते हैं एग्जाम में। यानी 60 नंबर अगर आपके आने चाहिए तो आपके वो 40 नंबर क्यों आए हैं, उसके पीछे एक बीमारी है। उस बीमारी का सॉल्यूशन बता रहा हूं आपको। Application of Companies Act, application of Companies Act depends किस चीज पे ये डिपेंड करता है? Depends upon the nature of the company. Application of Companies Act depends upon the nature of the company. यानी कंपनी किस नेचर की है। यूजुअली, यूजुअली आमतौर पे आप क्या देखते हैं कि हम कंपनीज को यूजुअली दो पार्ट पे हम क्लासीफाई करते हैं। वैसे तो हम कई तरह से क्लासीफाई करते हैं, लेकिन मैक्सिमम केसेस में जहां मैक्सिमम सेक्शंस का एप्लीकेशन है वहां पे उनका एप्लीकेशन इस पॉइंट से शुरू होता है कि कोई भी कंसर्न्ड सिचुएशन है, कोई भी आपको company law से रिलेटेड कोई भी लीगल एडवाइस करनी है या कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व करना है, तो हम पहला सवाल हमारा ये होता है कि कंसर्न्ड कंपनी प्राइवेट है या Public है। अब यहां से एक बात और ध्यान रखनी है कि Public Limited Company एक अलग कंसेप्ट है और पब्लिक सेक्टर कंपनी एक अलग कंसेप्ट है। यूजुअली गवर्नमेंट कंपनीज को हम पब्लिक सेक्टर कंपनी कह देते हैं, यानी जहां पे maximum share capital more than 50% share capital government की हो, सेंट्रल गवर्नमेंट की हो या स्टेट गवर्नमेंट की हो, तो उसे हम पब्लिक सेक्टर कंपनी कहते हैं। And you should not confuse public sector company and public limited company. तो यहां पे ये क्लैरिटी ऑफ थॉट्स आपके पास आने चाहिए। स्टूडेंट्स अक्सर पूरी बात सुनते नहीं है, पूरी बात नहीं सुनते, यानी उनके माइंड में जो डिस्टर्बेंसेस होती है ना उनके साथ सुनते हैं, पूरी बात सुनते नहीं, पूरी बात समझते नहीं, पूरी बात सुनते नहीं है, पूरी बात समझते नहीं है, तो इसीलिए जिंदगी में चमक नहीं आती है। चमक का मतलब क्या है? देखो, पूरी बात सुनोगे नहीं तो पूरी बात समझोगे नहीं, जब पूरी बात समझ में नहीं आएगी तो पूरी बात याद भी नहीं होगी, <clears throat> और पूरी बात याद नहीं होगी तो लिखी भी अधूरी बात जाएगी, रिप्रोड्यूस भी आप अधूरी बात करोगे। पूरा प्रोसेस है ना, आधा सुनते हो, आधा समझते हो, आधा याद करते हो और आधा लिख के आते हो। फिर फोन करते हो रिजल्ट के बाद, सर 40 नंबर क्यों आए, 60 क्यों नहीं आए? वो 60 इसलिए नहीं आए क्योंकि पूरी बात सुनी नहीं। तो पहली बात पूरी बात सुननी है, दूसरी पूरी समझनी है, तीसरी पूरी याद करनी है और चौथी पूरी रिप्रोड्यूस करनी है।
जब ये चारों काम पूरे करोगे तो देखो, तो समझो, तो जानो कौन माई का लाल तुम्हारे 60 नंबर रोक देगा इस सब्जेक्ट में, कौन माई का लाल तुम्हारे 60 मार्क्स रोक देगा इस सब्जेक्ट में। आई चैलेंज, खुले तौर पे ऑन रिकॉर्ड चैलेंज कर रहा हूं। आप इस तरीके से पढ़ो बेटा, कोई आपको फेल नहीं कर सकता है company law में, कोई आपके 60 नंबर रोक नहीं सकता है। ठीक है, चक्कू मारेगा ना कोई, खून नहीं निकलेगा, company law निकलेगा। तो इस अंदाज से, इस ढंग से, इस कॉन्फिडेंस के साथ पढ़ना है। तुम्हारी लाइफ डिपेंड करती है सब्जेक्ट के ऊपर। <clears throat> जिस सब्जेक्ट के ऊपर हमारी लाइफ डिपेंड करती है ना, तो हमें भी चाहिए कि खतरनाक तरीके से पढ़ें और खतरनाक तरीके से समझें, क्योंकि हमारी लाइफ जो डिपेंड करती है इस सब्जेक्ट के ऊपर। फिर कभी बात करूंगा कि कैसे, अगर आप इस प्रोफेशन में हैं तो आपकी लाइफ जरूर डिपेंड करती है। तो सेक्शन 2 क्लोज 68, सेक्शन 2 क्लोज 71, ये क्लास मैं पहले भी आपको, अगर आप पुराने स्टूडेंट हैं तो पहले भी आपने करी होगी। 2015 की Amendment से पहले जो क्लास करी है तो उसमें ड्रास्टिक चेंज हुए हैं इस डेफिनेशन के अंदर 2015 के Amendment एक्ट से। तो मैं बेयर एक्ट आपके साथ शेयर करूंगा, अमेंडेड बेयर एक्ट अभी आपके सामने मैं रखूंगा। तो सेक्शन 2 क्लोज 68 हम ऑलरेडी कर चुके हैं क्लास में, और इस सेशन में भी मैं क्लोज 268 का जिक्र करने वाला हूं। लेकिन हम शुरुआत किससे कर रहे हैं? सेक्शन 2 क्लोज 71 से शुरुआत हमारी की जा रही है। ऊपर आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, प्रोजेक्टर स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं आप बेटा, क्या नजर आ रहा है आपको? सेक्शन 2 क्लोज 71 देखना है। Public Company का मतलब बताया है। तो Public Company को कैसे डिफाइन किया है? Public Company मतलब which is not a private company. <coughs> ठीक है, ये एक्सप्रेस डेफिनेशन नहीं है, ये, ये नहीं बता रही, ये डेफिनेशन ये नहीं बता रही कि Public Company क्या है। ठीक है, जैसे मान लो मुझे राम को डिफाइन करना है तो मैं ये नहीं बता रहा कि राम कौन है, मैं राम के जैसा एग्जाम्पल नहीं दे रहा, मैं कहता हूं मोहन राम के जैसा है। तो मुझे राम को डिफाइन करना है, मैं कहता हूं मोहन देखा है तो मोहन के जैसा है राम। इसको बोलते हैं कि जहां पर डेफिनेशन इंक्लूसिव डेफिनेशन होती है। इंक्लूसिव डेफिनेशन में एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं। किसी चीज को मैं समझाना चाहता हूं, मैं तो कहता हूं अच्छा तुम राम को समझना चाहते हो तो तुम मोहन को जानते हो, राम मोहन के जैसा है, उसकी जितनी हाइट का, उसकी जैसे कॉम्प्लेक्शन का। लेकिन जहां पर ना तो मैं एक्सप्रेसली बता रहा हूं, ना मैं इंक्लूसिव डेफिनेशन दे रहा हूं, मैं एक्सक्लूसिव डेफिनेशन दे रहा हूं। मैं कहता हूं तुम राम को जान, तुम राम को समझना चाहते हो तो राम कौन है? जो राधा नहीं है वो राम है। राम कौन है? जो राधा नहीं है वो राम है। अरे इस दुनिया में ये Companies Act कहता है इस दुनिया में दो ही तरह की कंपनीज हैं इंडिया के अंदर, प्राइवेट कंपनीज हैं और Public कंपनीज हैं। तो Public Company कौन सी है? जो प्राइवेट कंपनी नहीं है वो Public Company है। देखो डेफिनेशन, Public Company को डिफाइन करने का तरीका देखो इसका क्या है, इसके तरीके पे इसकी अदा देखो क्या है। एक्सक्लूसिव डेफिनेशन दे रहा है, बता नहीं रहा कि क्या है Public Company, एग्जाम्पल नहीं दे रहा Public Company का, ये कह रहा है कि जो प्राइवेट नहीं है वो Public है। ठीक है, बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? दूसरी चीज, जो दूसरी चीज नहीं है इस दुनिया के अंदर, जो दो चीजें हैं तुमने एक देखा है दूसरा नहीं देखा, तो दूसरी चीज को समझाना चाह रहे हैं आपको कि दूसरी चीज कैसे होती है। कहते हैं जो पहली नहीं होती वो दूसरी होती है। कहते हैं कंपनी दो ही होती है, प्राइवेट कंपनी और Public Company. जो कंपनी, जो कंपनी Public नहीं है वो जो कंपनी प्राइवेट नहीं है, क्योंकि प्राइवेट कंपनी को बड़ा एक्सप्रेसली डिफाइन करता है कि एक चीज डिफाइन करता है। मैं आपको बताया प्राइवेट कंपनी में रिस्ट्रिक्शन होती है, प्राइवेट कंपनी में एक लिमिटेशन होती है, प्राइवेट कंपनी में प्रोहिबिशन होती है। सेक्शन 2 क्लोज 68 में आरएलपी याद रखना, RLP in the section 268। Private company कौन सी प्राइवेट कंपनी? प्राइवेट कंपनी वो प्राइवेट कंपनी जिसके आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में एक आर होगा, आर बोले तो रिस्ट्रिक्शन होगा, एक एल होगा, एल बोले तो लिमिटेशन होगा, एक लिमिट, लिमिट है उसके। रिस्ट्रिक्शन किस पे थी? ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स पे थी। डिस्कस करेंगे सेक्शन 2 क्लोज 68 को, अमेंडेड सेक्शन डिस्कस करूंगा आपसे और बताऊंगा कि क्या Amendment हुई है 2015 के अंदर। तो प्राइवेट कंपनी को एक्सप्रेसली डिफाइन करता है। प्राइवेट कंपनी क्या होता है? कहते हैं कि प्राइवेट कंपनी ये होती है, उसके आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में ये होता है। लेकिन Public Company को डिफाइन करने का तरीका देखो इसका क्या है। डिफाइन नहीं कर रहा Public Company क्या है, बता नहीं रहा कि Public Company क्या है, एग्जाम्पल दे रहा है Public Company का, नहीं दे रहा एग्जाम्पल भी। कहता है कि जो प्राइवेट नहीं है वो Public है, एक्सक्लूसिव डेफिनेशन बोलते हैं। इस अदा को एक्सक्लूसिव डेफिनेशन कर बोल रहे हैं। बेटा मैं आपको सिखाऊंगा कि लॉ लिखा कैसे जाता है, किस, है ना। तो लैंग्वेज से प्यार होना चाहिए, लीगल लैंग्वेज से प्यार होना चाहिए। जब तक लीगल लैंग्वेज से इश्क नहीं है आपका, आप लॉ के स्टूडेंट हैं और लैंग्वेज से डरते हैं, लैंग्वेज से घबराते हैं, तो जानते हैं आप कैसे स्टूडेंट हैं।
आप उस बैट्समैन की तरह हैं जो ब्रेट ली को फेस नहीं करना चाहता। इंडियन क्रिकेट टीम में आना चाहता है, कहता है ब्रेट ली को नहीं फेस करूँगा, शोएब अख्तर को फेस नहीं करूँगा, लेकिन इंडियन क्रिकेट टीम में आना चाहता हूँ। तो वो सभी स्टूडेंट्स कान खोल के ध्यान से सुन लो, गलती से इस प्रोफेशन में आ गए हो, पतली गली से निकल जाओ, पतली गली से निकल जाओ, पानी नहीं मांगोगे यहाँ पर, बेमौत मारे जाओगे। अगर लॉ के प्रोफेशन में आ गए और लैंग्वेज से डरते हो तो लॉ के स्टूडेंट को लैंग्वेज से खौफ कैसा? अगर तुम फौज में भर्ती हो गए हो, आर्मी में भर्ती हो गए हो, तो मौत से डर कैसा? अरे जो मौत से डरेगा क्या वो सिपाही बनेगा? नहीं बनेगा। और जो बैट्समैन बनेगा क्या वो बॉलिंग से डरेगा, फास्ट बॉलिंग से डरेगा? वो काहे का बैट्समैन, वो काहे का बैट्समैन, वो तो आड़ू है, वो कोई बैट्समैन नहीं है। और एक लीगल प्रोफेशनल, एक लीगल लॉ का, एक लॉ के लीगल प्रोफेशन का स्टूडेंट जो घर से आ गया कि मैं सीए बनूँगा, घर से आ गया मैं कंपनी सेक्रेटरी बनूँगा, घर से आ गया मैं एक लॉयर बनूँगा, लैंग्वेज से डरता है, पतली गली से निकल जा, मैं कहता हूँ यहाँ बेमौत मारे जाओगे। यहाँ तो उस माई के लाल को सक्सेस मिलनी है, यहाँ तो वो जीतेगा, यहाँ तो वो झंडे गाड़ेगा जो लैंग्वेज का प्लेयर है, जो लैंग्वेज से खेलता है, जो लैंग्वेज को जीता है, लैंग्वेज से खेलना जिसका शौक है, वो माई का लाल यहाँ पे कामयाबी हासिल करेगा। तो सेक्शन 2 क्लोज 61, 71 मुजाहिरा देखिए बेटा, एग्जाम्पल देखिए, प्रदर्शन देखिए, किस चीज का प्रदर्शन, यहाँ पे एक्सक्लूसिव लैंग्वेज का प्रदर्शन हो रहा है। Public company means a company which is not a private company, has a minimum paid up share capital dash dash dash. तो इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैच्यूज करा रहा था मैं आपको लास्ट सीए फाइनल की क्लास में, हम इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैच्यूज कर रहे थे। तो इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैच्यूज चैप्टर के अंदर एक पॉइंट था मार्जिनल नोट। तो एक हेडिंग था कि कोई भी आप कानून पढ़ते हैं तो कानून के अंदर <coughs> कानून के अंदर कुछ हेल्प होती है कानून को समझने की। जो एक्ट के अंदर, कानून के अंदर हेल्प होती है एक्ट को समझने की, उसे कहा जाता है इंटरनल एड। क्या कहा जाता है उसे? Internal aid. और एक्ट के अंदर जो इंटरनल एड्स हैं उसमें बहुत सारे पॉइंट आपको बताए थे जब हम इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैच्यूज कर रहे थे। तो उसमें एक पॉइंट था मार्जिनल नोट्स कि मार्जिनल नोट्स का हम कैसे यूज कर सकते हैं, उसका लाइव प्रैक्टिकल एग्जांपल आपके सामने रखने जा रहा हूँ, आप ध्यान से कान खोल के सुन लेना। लाइव प्रैक्टिकल एग्जांपल उसका रखने जा रहा हूँ, आप ध्यान से कान खोलकर सुन लेना, समझ लेना मेरी बात को। तो public company means a company which is not a private company, has a minimum paid up share capital डैश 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 और ऊपर एक वन लिखा है, तो इसका मार्जिनल नोट चेक करना पड़ेगा। इसका मतलब है कि इस लैंग्वेज का जो मैं ये शेड करने जा रहा हूं, आप ध्यान से समझ लो कि इस लैंग्वेज का मतलब ये है, जो आप शेडेड एरिया देख रहे हैं ब्लू कलर में, आप प्रोजेक्टर स्क्रीन पे सामने देखिए बच्चे, तो वहां पे क्या आप सामने देख रहे हैं कि एक है ऊपर, ये देखिए बेटा, जहां पे कैपिटल के ऊपर ये वन मार्जिनल नोट है, कहता है कि मार्जिनल नोट नंबर वन को पढ़ो। तो मार्जिनल नोट नंबर हम पेज के नीचे गए हैं, मार्जिनल नंबर ये बेयर एक्ट आपके सामने खुला हुआ है सॉफ्ट कॉपी में। मार्जिनल नोट के नीचे क्या लिखा है, the words of five lakh rupees और such higher paid up capital omitted by act number 21 of 2015 with effect of 29 मई 2015। उनतीस मई, 29 मई 2015 को इंडियन पार्लियामेंट ने जो एक्ट नंबर 21 को पास किया है, 21 ऑफ 2015 का मतलब है कि 2015 का 21वां एक्ट था ये जो गवर्नमेंट ने पास किया, पार्लियामेंट ने पास किया। तो उसमें इससे पहले इसमें क्या था, इससे पहले की लैंग्वेज मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, मैं, मैं सुना रहा हूं वो लैंग्वेज आपको पढ़कर। Clause B 71 clause sub clause B, clause 71 का सब क्लोज बी था, वो कैसे था मैं पुराने एक्ट से पढ़कर आपको बता रहा हूं। Has a minimum paid up share capital of 5 lakh rupees. ये 5 lakh rupees and as may be prescribed word को हटा दिया है, ओमिटेड कर दिया है। <clears throat> Now the Companies Act have done away with the minimum requirement, with the minimum capital requirement. यानी एक Public Company को अब मिनिमम 5 लाख की पेड अप कैपिटल मेंटेन करने की आवश्यकता नहीं है। आप एक Public Limited Company बनाना चाहते हैं तो कम से कम आपको 5 लाख रुपए की कैपिटल से शुरुआत करनी पड़ेगी। मिनिमम पेड अप कैपिटल आपके पास 5 लाख का होना चाहिए था <clears throat> मई 2015 से पहले, लेकिन मई 2015 के बाद यह रूल बन चुका है कि ऐसी कोई रिक्वायरमेंट अब नहीं है। तो इसकी लॉजिक भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आगे जब हम पढ़ेंगे नेचर ऑफ कंपनी में पढ़ेंगे तो इसका लॉजिक क्यों किया है ऐसा, इसका रीजन मैं आपको बताऊंगा बेटा, और लॉजिक के साथ पढ़ना ही मजा आता है पढ़ने का। तो सेक्शन 2 क्लोज 71 के नीचे हमने देखा, provided that a company which is subsidiary of a company not being a private company shall be deemed to be public company for the purpose of this act, even where the such pub-, subsidiary company continued to be private company in the articles. आइए मैं इस लाइन का मतलब आपको समझाने जा रहा हूं। <clears throat> तो अभी मैं आपको क्या बताने जा रहा हूं, मैं भी आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों। तो पहले एक बारी हम कर लेते हैं। यानी ये जो 5 lakh rupees paid up capital था, ये था ना जो बेटा, और हायर पे ये हटा दिया है, this is omitted, this portion is omitted. तो ये Amendment है।
<coughs> ये Amendment है 2015 की, तो बहुत सारी किताबें मार्केट में अवेलेबल हैं, तो 2017 में भी छाप रहे हैं, लेकिन ये अपडेट नहीं किया अब तक कि बहुत सारे ऐसे नट्स हैं मार्केट के अंदर, नट्स बोल रहा हूं, मूर्ख बोल रहा हूं, जान के बोल रहा हूं, क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि वो, वो क्योंकि वो स्टूडेंट्स के फ्यूचर के साथ खेलते हैं, अपने पब्लिकेशन को अमेंडेड नहीं करते हैं। स्टूडेंट्स 2017 देख लेता है, लेकिन बड़ा मुझे दुख होता है ये बात देख के कि 2017 में 2015 की Amendment नहीं डाल रखी है उन लोगों ने। तो बच्चे ध्यान देंगे बेटा आप इस बात पे, इस बात पे गलती नहीं करनी है, मिस्टेक नहीं करनी है आपने कि Public प्राइवेट Limited Company में और Public Limited Company की डेफिनेशन में बदलाव आ चुके हैं। आइए मैं प्रोविजो बता रहा हूं, ये जो प्रोविजो नीचे लिखा है ना, that a company which is subsidiary of a company not being a private company. ठीक है भाई, एक कंपनी है, एक कंपनी है, ये दूसरी कंपनी को कंट्रोल कर रही है। मैं इसको बहुत इजी लैंग्वेज में लिखूंगा इस प्रोविजो को। अभी ये जलेबी बना के बना के लिख रहा है ना, मैं इसकी सी-, जलेबी को ना सीधा बर्फी बना दूंगा। मैं इस जलेबी को बर्फी बना के लिखूंगा नीचे अभी, आप चिंता ना करना बेटा, बस आप मेरी बात को समझना। पहले आप होल्डिंग और सब्सिडरी का मतलब समझ लो, बाद में तो हमने सीखना ही है होल्डिंग और सब्सिडरी का मतलब डिटेल में। लेकिन आप दोबारा से, मैंने बता भी दिया है कि स्टूडेंट्स को, हो चुका है वो सेशन डिटेल में होल्डिंग कंपनी और सब्सिडरी कंपनी का, लेकिन आप मेरी बात ध्यान से यहां सुन लीजिए। अगर एक कंपनी दूसरी कंपनी को कंट्रोल करती है, कैसे कंट्रोल करती है? मान लीजिए यह है कंपनी एच और यह है कंपनी एस। अगर एच कंपनी एस कंपनी के <clears throat> मान लीजिए 60% शेयर होल्ड करती है, एग्जांपल दे रहा हूं, 60% शेयर होल्ड करती है, तो हम इस कंपनी को, एस कंपनी को एच की सब्सिडरी कहेंगे, हम एस कंपनी को एच कंपनी की सब्सिडरी कहेंगे। ठीक है, अगर <clears throat> सेक्शन की प्रोविजो ये कह रहा है, सेक्शन 271 ये कह रहा है, मान लीजिए एच एक Public Limited Company है, इसका लॉजिक बताऊंगा अभी इस क्लास में, ध्यान से सुनते रहना बेटा, मजा आएगा आपको, ध्यान से सुनते रहना। मान लो ये एक Public Limited Company है और ये एक प्राइवेट Limited Company है, तो कहने में तो ये प्राइवेट Limited Company है, <clears throat> लेकिन सेक्शन 271 इस प्राइवेट Limited Company को प्राइवेट लिमिटेड नहीं मान रहा। वैसे ये प्राइवेट लिमिटेड है, लिखी भी प्राइवेट Limited Company जाएगी, किताबों में भी प्राइवेट Limited Company लिखी जाएगी। एस की बात कर रहा हूं, <coughs> एस का आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन भी इसे प्राइवेट Limited Company कह रहा है। लेकिन एस के साथ क्या घटना घट गई है, एस का कंट्रोल एक Public Limited Company ने ले लिया है।
अब लेक्चर के शुरुआत में मैंने ये कहा कि प्राइवेट Limited Company पर एक्ट किसी और तरह से एप्लीकेबल होता है और Public Limited Company पर किसी और तरह से एप्लीकेबल होता है। प्राइवेट Limited Company से ये प्यार से बात करता है, Public Limited Company को ये कॉलर पकड़ के बात करता है। ये फर्क है। यानी Public Limited Company पे एक्ट स्ट्रिंजेंट है और प्राइवेट Limited Company पे ये सॉफ्ट है। क्यों बेटा, क्यों ऐसा है, क्यों इस ये भेदभाव क्यों करता है, उसका लॉजिक बता रहा हूं। यह है Public Limited Company की बैलेंस शीट। ये किसी भी Public Limited Company की बैलेंस शीट है। ये इसके एसेट्स हैं। अब ये एसेट्स कहां से आ रहे हैं? ये एसेट्स आ रहे हैं इसकी कैपिटल से और इसके डेप्ट से। तो ये ग्यारहवीं क्लास में आपने अकाउंटिंग की इक्वेशन करी होगी, एसेट्स बराबर कैपिटल प्लस डेप्ट, करी होगी ना ये बात। अकाउंट्स में आप बड़े चैंपियन लोग होते हैं, अकाउंट्स को बड़े प्यार से करते हैं, लेकिन Company Law को प्यार से नहीं करते। तो एसेट्स कहां से आ रहे हैं? एसेट्स आ रहे हैं इस कैपिटल से। और ये कैपिटल कहां से आ रही है? हो सकता है कि ये कैपिटल Public से आई हो। Public Limited Company यानी वो कंपनी जो Public से पैसा ले सकती है, जिसने Public से, जिसके अंदर Public Limited Company का मतलब जिसमें Public का पैसा इन्वॉल्व हो सकता है। क्योंकि Public का पैसा दाव पे होता है, इसीलिए इस Public Limited Company को ज्यादा रूल्स फॉलो कर रहे होते हैं, जबकि प्राइवेट Limited Company को रिलैक्सेशन होती है, उसको ज्यादा रूल्स फॉलो नहीं करने पड़ते, कम रूल्स होते हैं, ज्यादा फ्रीडम होती है प्राइवेट Limited Company के लिए, ज्यादा रूल्स होते हैं, कम फ्रीडम होती है Public Limited Company के लिए। क्यों? क्योंकि उसमें Public का इंटरेस्ट इन्वॉल्व हो सकता है, इसलिए, इसीलिए क्योंकि उसमें Public का इंटरेस्ट इन्वॉल्व हो सकता है, इसीलिए लॉ Public Limited Company पे स्ट्रिंजेंट है। <clears throat> तो क्लास की शुरुआत में मैंने आपके साथ एक स्लाइड शेयर करी कि application of the Companies Act, दोबारा से सुन लो ध्यान से कान खोल के, कि application of Companies Act, application of Companies Act depends, depends upon the nature of the companies. बात समझ में आई कि नहीं आई? लॉजिक के साथ बात समझ में आई कि नहीं आई? नेचर अगर प्राइवेट लिमिटेड का कंपनी है तो एक्ट का एप्लीकेशन किसी और तरीके से है, और Public Limited Company है तो एक्ट का एप्लीकेशन किसी और तरीके से है। तो आपको ये प्रोविजो समझा रहा हूं, प्रोविजो कि मान लो कंपनी एच एक Public Limited Company है और ये होल्डिंग कंपनी बन गई किसकी? एक प्राइवेट कंपनी की। तो बोलने में तो ये प्राइवेट कंपनी प्राइवेट कंपनी है, <coughs> लेकिन इस प्राइवेट कंपनी को माना जाएगा क्या? Public company. प्रोविजो को ध्यान से आप देखिए बेटा, शाबाश। Provided that a company which is subsidiary of a company not being a private company shall be deemed to be public company. यानी जलेबी जलेबी बना रहा है, इसको बर्फी बना देते हैं, सीधा कर देते हैं इस लैंग्वेज को, इसको काजू कतली बना देता हूं बेटा। यानी ये प्रोविजो में ये कहना चाहता है, सुन लो ध्यान से, प्रोविजो में क्या कहना चाहता है ध्यान से सुन लो, ठीक है। इफ सिंपल, ये कोई इफ बट नहीं लगाते, सिंपल लिखते हैं, ठीक है। ये कहना ये चाह रहा है कि subsidiary of public company, subsidiary of public company shall be treated as, shall be treated as a public company, public company कि सब्सिडरी ऑफ Public Company है भाई। जो कंपनी अगर देखो यार, अगर Public Company Public Company की सब्सिडरी है फिर तो कोई, फिर तो कोई सवाल ही नहीं है एप्लीकेशन के, फिर तो ठीक है Public Company मानेंगे उसे। तो इसका मतलब अगर एक प्राइवेट कंपनी किसी Public Company की सब्सिडरी बन जाए तो कहने में तो वो प्राइवेट कंपनी होगी, आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में तो वो प्राइवेट कंपनी होगी, लेकिन उसको मानेंगे क्या हम? Public Company बेटा। तो आप ध्यान से समझिए बेटा, that a company which is subsidiary of a company not being a private company shall be deemed to be public company for the purpose of the this act, for the purpose of this act, यानी किसी और काम के लिए नहीं, किसी और काम के लिए नहीं, for the purpose of this act, कि इस एक्ट की अंडरस्टैंडिंग के लिए ऐसी private company public limited company मानी जाएगी। That's it for this session. तो अभी एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हम amended private, amended private limited company की डेफिनेशन करेंगे, सेक्शन 2 क्लोज 68। वो पहले भी आप कर चुके हो, कुछ क्लासेस में हो चुकी है, तो जिन क्लासेस में नहीं हुई है वो क्लास अपलोड, हम उसको फ्रेश क्लास आप देखेंगे। सेक्शन 2 क्लोज 68 मतलब प्राइवेट कंपनी वो कंपनी होती है जिसमें, जिसकी आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में तीन बातें हों, उसमें एक रिस्ट्रिक्शन होनी चाहिए ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स पे, नंबर ऑफ मेंबर्स पे लिमिट होगी, ठीक है, और प्रोहिबिशन होगी। किस चीज पे प्रोहिबिशन होगी, आइए ब्रेक के बाद समझते हैं। शाबाश।
Thank you for watching this video. For more videos, please subscribe our YouTube channel. Thank you.